नमस्कार दोस्तों, भाइयों बहनों, आप सभी लोगों का एक बार फिर से इस video में स्वागत करता हूं। दोस्तों, जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, list of salaries of heads of state and government. याद रखिए दोस्तों, आपके भारत देश में ही या फिर सिर्फ कुछ देशों में ही ऐसा कहा जाता है कि एक देश के अंदर आने वाले अलग-अलग एरियाओं को राज्य कहा जाता है। वहीं दूसरे देशों में हम ये भी देखते हैं कि वहाँ पर प्रोविंसेस कहा जाता है। आप जानते होंगे दुनिया के कई ऐसे देश हैं जहाँ के एरियाओं को ना कि स्टेट कहकर बल्कि प्रोविंसेस कहते हैं। आपने सुना होगा कई बार प्रोविंसेस, ध्यान से सुनिए, प्रोविंसेस। आप इसको ऐसे भी कह सकते हैं प्रोविंस। सो आपको एक बार वर्ड दिखाता हूँ, प्रोविंस। हम अपनी शुरुआत इस video की इसी वर्ड से कर रहे हैं, प्रोविंस। ठीक है, ये आपका आ गया है प्रोविंस। प्रोविंस क्या होता है दोस्तों, एक देश का एक एरियाज को प्रोविंस नाम से बता दिया जाता है कि ये इतने प्रोविंसेस इस कंट्री में है। ठीक है, उसी तरीके से कुछ देश ऐसे भी हैं जहाँ पर राज्य बोला जाता है, जहाँ पर बोला जाता है इस देश के अंदर इतने राज्य आते हैं। आप कहोगे ये आप प्रोविंसेस और स्टेट क्यों बता रहे हो इस video के अंदर, तो हम दोस्तों इस video में ये जानेंगे दुनिया के हर देश के प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति की कितनी सैलरी है। बिल्कुल आपने सही सुना है, अभी 2024 चल रहा है, ठीक है, 2024 साल चल रहा है पूरे दुनिया भर में, विश्व के हर जगह पर यही साल चल रहा है अभी करेंटली, और इस साल का भी जुलाई महीना अभी चल रहा है। ठीक है, तो आप सभी के मन में इस क्वेश्चन उठ रहा होगा कि आपको ये जानना है कि किस देश के किस प्रधानमंत्री को और किस देश के राष्ट्रपति को, या फिर आप ये कह लीजिए president और Prime Minister को कितना सैलरी मिलता होगा। ये मन में सवाल उठता होगा, खासकर उन लोगों के मन में जो दुनिया भर के अलग-अलग एरियाओं में बस रहे हैं, रह रहे हैं। उनके मन में सवाल उठ सकता है कि हमें बताओ कि हम जान सकें कि हमारे देश के pm को कितना सैलरी मिलता है, वहीं हम ये भी जान सकें हमारे देश के राष्ट्रपति को कितना सैलरी मिल रहा है। और ऐसा नहीं है यहाँ पे सिर्फ रशिया, china वाले, कनाडा वाले जानना चाहते हैं, या सिंगापुर वाले, या फिर आपके यूनाइटेड किंगडम के लोग जानना चाहते होंगे, ठीक है, colombia या फिर cambodia के, मलेशिया के, kenya, युगांडा, बर्मा के, बल्कि हर देश का व्यक्ति ये जानना चाहता है कि उसके देश के प्रधानमंत्री को और president को कितनी सैलरी मिलती है। ठीक है, तो हम इस video में आपको बता देते हैं हर देश के प्रधानमंत्री की और राष्ट्रपति की पूरे महीने में उसको कितनी सैलरी दी जा रही है। हमने आपके लिए एनुअल निकाली है। एनुअल मतलब होती है हमने पूरे साल की निकाली है कि पूरे साल भर में इनको कितनी सैलरी मिलती है। आप भी जानते हैं सैलरी हर बार महीने पे मिलती है, हर तीस दिन, तीस, तीस, तीस दिन, तीस दिन के अंदर, हर तीस तीस दिन पर हर व्यक्ति को सैलरी दी जाती है, चाहे वो कितना भी बड़ा व्यक्ति का क्यों ना हो दुनिया का। जैसे कि आप जानते हैं Prime Minister को भी हर महीने सैलरी मिलती है, राष्ट्रपति को भी सैलरी मिलती है और उपराष्ट्रपति को भी सैलरी मिलती है, चीफ मिनिस्टर को भी सैलरी मिलती है, governor को भी सैलरी मिलती है और इन सबको सैलरी मिलती है। मतलब आपके लिए ये लोग रिप्रेजेंटेटिव तो हैं, सरकार में तो हैं, देश संभाल तो रहे हैं, साथ साथ इनको पर मंथ सैलरी भी मिलती है। तो आपको अगर जानना है कि इनमें से किस किस को कितनी सैलरी दी जा रही है तो वो मैं आपको बता देता हूँ। अब आप कहोगे सरकार इन लोगों की, सरकार ये चला रहे, देश ये चला रहे, राज्य ये चला रहे हैं, एरिया को ये संभाल रहे हैं, तो सैलरी इनको कौन क्या देगा, इनके पास तो सारा डिपार्टमेंट है। नहीं भाई, ऐसा नहीं होता। इनको सैलरी मिलती है जो कि सर हर देश के अंदर अलग से संविधान बना हुआ है। संविधान ये होता है, उसके अंदर रूल है। संविधान होता है कॉन्स्टिट्यूशन, वो हर देश के अंदर है। उसके अंदर तरह तरह के आर्टिकल्स बनाए गए, काफ़ी तरीके के रूल्स बनाए गए, जिसके अंदर ये तय कर दिया गया है कि किसको क्या-क्या सैलरी मिलेगी, किसके ऊपर क्या-क्या रूल लगते हैं। और किसी को भी सैलरी, ऐसा नहीं है कि कोई प्रधानमंत्री है तो उसको ज़्यादा सैलरी दे दो, कोई president है तो उसको और ज़्यादा सैलरी दे दो, कोई चीफ मिनिस्टर है, राज्य चला रहा है और राज्य का मुख्यमंत्री है तो उसको ज़्यादा सैलरी दे दो, ऐसा नहीं होता। बल्कि देखा जाता है उसकी उम्र, उम्र से भी तय किया जाता है। प्रधानमंत्री को सैलरी देनी हो या राष्ट्रपति को देनी हो या फिर मुख्यमंत्री को, या फिर भारत देश हो या दुनिया का कोई सा भी देश हो, उस व्यक्ति को सैलरी देने से पहले काफ़ी सारी चीज़ें देखी जाती हैं, जैसे कि उस देश की प्रगति क्या है, क्या वो देश ज़्यादा अमीर है, अगर ज़्यादा पैसा होगा उस देश के पास तो ऑब्वियस सी बात है कि वहाँ के प्रधानमंत्री को सैलरी आप ज़्यादा दे सकते हो। अब जिस देश के पास गरीबी पहले से ही है और वहाँ का प्रधानमंत्री ले ज़्यादा सैलरी, लाखों की सैलरी, तो यहाँ पर तो वो देश डुबोने का काम कर रहा है, क्योंकि वो तो अपने ही देश का पैसा अपनी सैलरी में ले ले रहा है, समझ रहे हो। हालाँकि किसी भी देश का प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति या फिर governor या cm खुद सैलरी नहीं ले सकता अपने हिसाब से कि उसको कितनी सैलरी चाहिए, क्योंकि ये सब कुछ कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग मिलती है उसको, ठीक है।
हम ये सब इसलिए बता रहे हैं दोस्तों, आप चेक करना अच्छे से जाके, हर देश के कॉन्स्टिट्यूशन में बता रखा है कि किस pm को, cm को, governor को, president को या फिर आपके mp को, mla को, गवर्नमेंट्स के सारे ऑफिशियल्स की, हर तरीके के लोगों की सैलरी फिक्स रहती है। मतलब आप अगर कहीं नौकरी कर रहे हो तो आपकी सैलरी फिक्स रहेगी, कितनी मिलेगी। आप अगर आपको ना पता हो तो मैं ये भी बता दूं, किसी भी कंपनी का जो मालिक होता है वो अप, उस, वो तो चाहे अपनी मर्जी से अपनी सैलरी कितनी भी बना सकता है क्योंकि कंपनी उसकी खुद की है। लेकिन अगर मैं बात करूँ उसकी कंपनी में उसका सीईओ होगा, सीईओ हो गया या दूसरे पोस्ट हो गए, जैसे कि मैनेजर है, सीईओ है, बाकी सारे पोस्ट है, उन सब की सैलरी वो ओनर डिसाइड करता है, ठीक है। हाँ, क्योंकि उसकी प्राइवेट कंपनी है। मतलब सोचिए कि हर एक बड़े से बड़े पोस्ट के व्यक्ति को भी सैलरी मिलती है। अगर आप ये सोचते हैं कि जैसे कि गूगल कंपनी है, गूगल कंपनी में सीईओ है कोई, ठीक है, इसी तरीके से माइक्रोसॉफ्ट कंपनी का कोई सीईओ होगा, इसी तरीके से एप्पल कंपनी का कोई सीईओ होगा। अगर ओनर ने ही अपने आप को सीईओ बना रखा है तो फिर हम कुछ नहीं कह सकते, वहाँ तो वो अपने हिसाब से सैलरी ले सकता है अपनी कंपनी के, जो भी उसको प्रॉफिट आ रहा है। लेकिन अगर वो अपने कंपनी में इन पोस्टों पर दूसरे व्यक्तियों को रखेगा तो वो डेफिनेटली उनको एक फिक्स फिक्स सैलरी देगा। उस सैलरी से मतलब होना चाहिए उस व्यक्ति को, इस बात से मतलब नहीं होना चाहिए कि कितना प्रॉफिट हो रहा है या कितना लॉस हो रहा है। मतलब कोई भी कंपनी का अगर सीईओ है या मैनेजर है या फिर एग्जीक्यूटिव है या कोई बड़े पोस्ट पर है, तो वो व्यक्ति को सैलरी उस कंपनी का मालिक तय करके देगा कि उसको कितनी सैलरी देनी है, ना कि वो खुद से ये तय करेगा कि भाई हमारी कंपनी प्रॉफिट में है तो हमारे को इतनी सैलरी ले लेनी है। नहीं, सैलरी ओनर के पास जाती है, उसके बाद जाके आपके अलग-अलग पोस्ट के व्यक्ति को सैलरी मिलती है। इसी तरीके से हर देश के अंदर भी सरकार के हर व्यक्ति, चाहे वो Prime Minister हो गया, चाहे अब देखिए सरकार में president जो होता है ना, राष्ट्रपति, वो सरकार में नहीं आता। मतलब कि ये होता है president अलग से इलेक्ट होता है, मतलब सरकार के लोग अलग होते हैं और राष्ट्रपति अलग होता है। हालांकि राष्ट्रपति की भी सैलरी और इसके साथ साथ गवर्नमेंट के सारे लोगों की सैलरी, उनमें से कोई भी व्यक्ति खुद तय नहीं करता है, वो सारा का सारा तय होता है कॉन्स्टिट्यूशन से। संविधान के अंदर लिखा हुआ है, बहुत सारे पॉइंट लगते हैं, बहुत से कुछ फैक्टर, बहुत से टर्म्स ऐसी देखी जाती हैं जिसके चलते, जिन कारणों से तय होता है कि उसको कितनी सैलरी दी जाए। तो उसी हिसाब से हम जानेंगे इस video के अंदर दुनिया के सारे जितने भी देश हैं, इस लिस्ट के अंदर देश को कंट्री नहीं बोला है, इस लिस्ट के अंदर कंट्रियों को स्टेट बोला जा रहा है और कंट्री के अंदर, देश के अंदर जो गवर्नमेंट है उसको गवर्नमेंट कह दिया है, ठीक है। तो हम आपके सामने बता देते हैं कि हर देश के, यानी कि हर स्टेट के, स्टेट के हेड की, स्टेट का हेड मतलब कंट्री का हेड, कंट्री का सबसे उच्चतर व्यक्ति कौन होता है, जनरली दुनिया के अधिकतर देशों में राष्ट्रपति सबसे प्रथम व्यक्ति होता है उस देश का। सबसे पहले तो उस देश का प्रथम सिटीजन होता है और दूसरा हेड होता है, उस कंट्री का हेड होता है। मतलब कि यह है कि ऑफिशियल और एक, एक एक्चुअल कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से एक लीगल तरीके से सबसे बड़ा व्यक्ति वही होता है, जैसे कि president, ठीक है। दूसरा इसके अंदर आ जाता है गवर्नमेंट में भी हेड होता है। जैसे कि, अ, जनरली ज़्यादातर देशों की सरकार में जो हेड होता है वो Prime Minister होता है। कहीं कहीं दूसरे देशों में आप देखेंगे तो governor कहीं ना कहीं हेड होते हैं। तो इस तरीके से होता है। तो मेनली आप ये समझिए कि स्टेट ऑफ हेड मतलब कि कंट्री का हेड कौन हो गया, president हो गया, राष्ट्रपति हो गया। और रही बात, अ, जो आपके कंट्री के अंदर गवर्नमेंट का हेड होता है वो Prime Minister होता है। जनरली सरकार के अंदर हेड जो होता है वो Prime Minister होता है, ठीक है। तो हम प्राइम pm की यानी Prime Minister की और president की हर एक की सैलरी आपको बताएंगे इस video के अंदर, हर देश की बताएंगे। सोचिए हर एक देश के pm की और president की सैलरी इस video में आपको बताऊंगा जो कि आपके काम आ सकती है। अब ये सब आप जान के करेंगे क्या? ऑब्वियस सी बात है, आप सोचेंगे हमें क्या करना है इस सबसे। अब भाई आपको पता रहना चाहिए ना कि आपका देश जो संभाल रहा है, pm है या president है, जो बड़े लोग हैं ऑफिशियल तौर पर ऑफिशियली इलेक्ट होकर पहुंचे हैं उस पोस्ट पर आपके देश से, वो लोगों को कितना सैलरी मिल रहा है। कहीं ऐसा तो नहीं है कि सारा देश का सारा पैसा यही लोग ले ले रहे हैं, ऐसा नहीं होता, इनको सैलरी मिलता है, ठीक है। हम्म ठीक है। साथ साथ इनके पास पावर्स तो होती ही है भाई, पावर है, नई नई स्कीम ला सकते हैं देश के अंदर। प्रा-, Prime Minister के पास ये पावर होता है देशों के अंदर कि वो नई नई स्कीम लाए, नई नई चीज़ें लाए लोगों के लिए, अच्छी अच्छी चीज़ें बनाए, स्कीमें बनाए जिससे कि वहाँ के लोगों को फ़ायदे मिल सके, वो तो उसके पास है ही। इसके साथ साथ उ-, दूसरा यहाँ पर उनके पास सैलरी उनके खुद तय नहीं कर सकते, मतलब Prime Minister अपनी सैलरी भी खुद तय नहीं करता है। सोचिए इतनी भी पार-, पावर नहीं होती एक pm president के पास कि अपनी सैलरी वो खुद तय कर रहा हो, क्योंकि अगर खुद तय करेगा तो जितनी मर्जी भी कर सकता है ना, इसीलिए उसको बाउंड किया गया है कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से। कॉन्स्टिट्यूशन बताएगा कि president और pm को कितनी सैलरी मिलनी है, ठीक है, ये कॉन्स्टिट्यूशन तय करता है। हर देश का अलग-अलग संविधान है दोस्तों, मैं आपको बता दूं, अलग-अलग रूल रेगुलेशन बने हुए हैं हर देश में, तो वहाँ के संविधान के हिसाब से उनकी सैलरी मिलती है कि Prime Minister को और president को कितनी सैलरी मिलेगी। हम यहाँ पर एक-एक देश के pm और president का सैलरी जानेंगे विद the name, उनके Prime Minister का नाम भी जानेंगे, president का नाम भी जानेंगे, सैलरी भी जानेंगे, उस देश का हम फ्लैग वगैरह भी देखेंगे। साथ साथ हम वहाँ पर इसको डॉलर में और हर देश की जो भी करेंसी चल रही है उसके हिसाब से हम जानेंगे उस अमाउंट को, और हम उस देश का GDP Per Capita के हिसाब से भी हम समझेंगे।
ठीक है। तो आप अगर रशिया से हो, china से हो, कनाडा से हो, या फिर आप मान लेते हैं हम colombia से, cambodia से, मलेशिया से, श्रीलंका से, बांग्लादेश से, अल्जीरिया से, ऑस्ट्रेलिया से, अफगानिस्तान, kenya, युगांडा, बर्मा, या फिर मैं मान के चलता हूँ यहाँ पर काफ़ी ऐसे लोग हैं जो अमेरिका से भी हैं इस video में, ऐसे भी लोग हैं जो भारत india कंट्री से हैं, और इसके साथ साथ यहाँ पर oman, पेरू और indonesia, ताइवान, जापान और germany, france और dubai यानी uae यानी यूनाइटेड यूनाइटेड अरब एमिरेट नाम का एक देश है। और यहाँ पर बहुत से ऐसे लोग हैं, qatar से भी होंगे, इधर egypt से होंगे, ठीक है, egypt से भी इस video के अंदर बहुत से लोग होंगे। और इस video के अंदर काफ़ी ऐसे लोग वो भी होंगे जो vietnam वाले एरिया से होंगे और दुनिया के हर एक एरिया से मुझे देख पा रहे होंगे और सुन पा रहे होंगे, ठीक है। तो आप इतना याद रखिए दोस्तों, ये video टोटली हिंदी में रहेगा। आपके साथ जो जानकारी शेयर कर रहा हूँ मैं, ये जो सारा कुछ आपको बताया जा रहा है ये सारा इंग्लिश में है, इंग्लिश में आपके सामने है, हिंदी में मैं बोल रहा हूँ। और रही बात दूसरी भाषा में, जैसे कि रशियन लैंग्वेज हो गई, ठीक है, रशियन हो गई, germany हो गई, france, फ्रेंच हो गई, फ्रेंच आपकी एक लैंग्वेज है, फ्रेंच, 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 germany, और इसके अलावा रशियन और अरेबिक आपकी है, एक चाइनीज़ है, जापानी है, और इसके अलावा आप लोगों की दूसरी लैंग्वेज जैसे कि हिंदी, इंग्लिश और मराठी, गुजराती, पंजाबी, बंगाली और दूसरी दूसरी लैंग्वेजें हैं। देश, हर देश के और हर एरिया में अलग अलग भाषा लोग बोलते हैं। दुनिया के हर एक एरिया के अंदर अलग अलग भाषाएं लोग बोलते हैं। तो आप अपनी भाषा में समझने के लिए video के राइट साइड में डबल सी कैप्शन होता है, उसको ऑन करना, ठीक है। आप उस कैप्शन को ऑन करोगे ना, आपको ऑप्शन मिल जाएगा लैंग्वेजेस का, वहाँ से अपने हिसाब से लैंग्वेज चेंज कर लेना। आप मेरी बात को आसानी से रिटर्न में समझ पाएंगे, जो भी मैं बोल रहा हूँ वो रिटर्न में लिखा आएगा आपकी लैंग्वेज में, ठीक है, इससे आप समझ सकते हैं। तो video बहुत काम का है। हमारे सामने Wikipedia डॉट कॉम नाम की एक वेबसाइट है, इसके अलावा दूसरी एक और वेबसाइट है। तो हमने दो वेबसाइट्स की मदद से ये सारी जानकारी आपके लिए निकाली है, जिससे कि आपको बता सकें कि दुनिया के हर एक, विश्व के हर एक pm और president की कितनी सैलरी है वो हम आपको बता सकें, उसके लिए ये video आपके लिए रहेगा, ठीक है। सारा कुछ बताने के बाद जैसे ही मैं video कंप्लीट कर जाऊं, उसके बाद आपका फिर भी कोई, जैसे मान के चलते हैं आपको कोई इसमें समझ नहीं आता है पॉइंट, तो आप कमेंट में बता सकते हैं। नए टॉपिकों को भी आपको कमेंट में बताना होता है, सब्सक्राइब करना होता है चैनल को, लाइक करना होता है video को, आपको अगर लगे तो करिए, शेयर तो ज़रूर करिए, लोगों तक पहुंचाइए, इतना तो करे ही, ठीक है।
तो देखो wikipedia एक बहुत अच्छा वेबसाइट है दोस्तों। wikipedia कई तरीके के आर्टिकल रेडी करता है। आप इसके थ्री डॉट पर क्लिक करते हो, इस थ्री लाइन पर, तो आपको दिखता है main page, contents, current events, random articles, about Wikipedia है क्या चीज़। तो इतनी सारी चीज़ें अपने वेबसाइट पर देता है, तो कितनी मदद करता होगा लोगों की, समझ रहे हैं। ये बिल्कुल जितने भी जितने भी आर्टिकल ये लोग अपने वेबसाइट पर देते हैं wikipedia पर, सारे के सारे ट्रस्टेड हैं, ऑफिशियली एक अच्छे आर्टिकल्स होते हैं और सारी जानकारी एक्यूरेट होती है और रियल होती है, कुछ भी इसमें फेक नहीं है। तो wikipedia website आप यूज़ कर सकते हैं सारी इन सारी तमाम जानकारियों के लिए जो भी इधर शेयर हो रही है। बहुत सारा कुछ बताया जाता है इस वेबसाइट पर। अगर मैं थोड़ा सा इसमें नीचे चलता हूँ तो आप देखिए member states, observers of the United Nations और Hong Kong, Taiwan and the European Union, ठीक है। तो मैं इसके अंदर ले लेता हूँ। इन्होंने बताया, देखिए इस लिस्ट में कौन-कौन है। इस लिस्ट में आपके पूरे दुनिया भर के सारे देश, देश को यहाँ पर स्टेट कहा जाता है। आपको बता दूं दोस्तों, ये एक कॉमन सा वर्ड है। india कंट्री में, भारत देश में लोग अलग-अलग एरियाओं को राज्य बोल देते हैं। लगभग अट्ठाईस उनतीस तरीके से डिवाइड कर रखा है उन लोगों ने। हालांकि दुनिया में एक ऑल ओवर बेस में आप बात करते हो ना, अगर आप world लेवल पर इसको बात करोगे तो कंट्रियों को स्टेट कहा जाता है। तो मेंबर स्टेट मतलब हो गया कि कंट्री के मेंबर, और ऑब्जर्वर्स हो गए यूनाइटेड नेशंस के। यूनाइटेड नेशंस मतलब कि आपको भी पता है, यूनाइटेड नेशन मतलब यूएनओ, जिसमें काफ़ी सारे देश आते हैं। कुछ एक, एक दो ऐसे देश है जो यूएनओ में नहीं आते। यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन नाम से एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसकी वो एक ऐसा संस्था है, ऐसा ऑर्गेनाइजेशन है जो कि गवर्नमेंट्स काफ़ी सारे देश की सरकार के द्वारा मिलकर एक ऑर्गेनाइजेशन स्थापित हुआ है, जो कि कई तरीके के मुद्दे लेकर चलता है एक इंटरनेशनल लेवल पर, world लेवल पर। तो यूनाइटेड नेशन में अभी तक दो से तीन ऐसे देश हैं जो अभी तक इंक्लूड नहीं है। उन दो तीन देश को छोड़कर सारे के सारे देश यूएनओ के अंदर आते हैं, ठीक है। हाँ, तो उसी तरीके से आप देखते हो तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पर हम आपको बता रहे हैं मेंबर ऑफ स्टेट्स यानी मेंबर ऑफ देश के मेंबर्स और ऑब्जर्वर्स जो होते हैं यूनाइटेड नेशंस के, उन सब के बारे में। जैसे कि हांगकांग है, हांगकांग, ताइवान और यूरोपियन यूनियन जितने भी हैं। europe आपको पता है europe क्या है, तो europe एक कॉन्टिनेंट है, जैसे कि एशिया है, अफ्रीका है और अमे-, नॉर्थ अमेरिका। मैं आपको बता दूं, दुनिया, पूरी दुनिया ये सात कॉन्टिनेंट पर है। मतलब पूरी दुनिया को सात तरीके से डिवाइड किया है, सात तरीके से पूरी दुनिया को बांटा गया है। बेसिकली सेवन डिवीजन्स हैं जिसके अंदर सेवन कॉन्टिनेंट्स हैं। सेवन कॉन्टिनेंट्स में मैं आपको क्लियर बता दूं, एक europe है, दूसरा आप लोगों का अफ्रीका है, तीसरा एशिया है, चौथा नॉर्थ अमेरिका है और तीन और इसके अंदर कॉन्टिनेंट है, ठीक है। तो वो सारे कॉन्टिनेंट के जितने भी देश हैं उन सबके सबके सारे के सारे देश के नाम इस लिस्ट में हैं और उन देश के अंदर हेड ऑफ स्टेट यानी कंट्री का हेड कौन है उसका नाम, और गवर्नमेंट का हेड कौन है उसका नाम, और उसकी सालाना सैलरी इसके अंदर लिखी हुई है, तो वो मैं आपको बता देता हूँ और आप इसको शेयर करना लोगों तक। आपको ये सब पता लग जाने से ये हो जाता है कि आप समझ जाते हैं कि अच्छा हमारे देश का प्रधानमंत्री या हमारे देश की राष्ट्रपति या राष्ट्रपति मेल हो या फीमेल हो, ठीक है, उसको कितना सैलरी मिल रहा है ये आपको यहाँ से पता लग जाता है। और इससे आप ये समझ सकते हैं कि भले ही वो कितना पावरफुल पोस्ट है, ताकतवर पोस्ट है, लेकिन सैलरी उतनी ज़्यादा नहीं मिलेगी, क्योंकि आप वहाँ गए इसलिए हो, आप लोगों की सेवा करने उस पोस्ट पे गए हो, ये इसका मेन पर्पस है, ठीक है। और सैलरी ऐसे अंधाधुंध किसी को भी कुछ भी नहीं मिलती है, ये सब तय होती है बहुत सारी चीज़ों पर। जैसा मैंने आपको बताया, हर देश का संविधान है, उससे तय होती है प्राइम मिनिस्टर की भी सैलरी और राष्ट्रपति की भी सैलरी, ठीक है। भले ही उस देश की करेंसी इन्हीं के इन्हीं के द्वारा चल रही है पूरे देश में, हर देश के अंदर इन्हीं लोगों के द्वारा चलती होगी, लेकिन इनकी सैलरी ये लोग भी तय नहीं कर सकते, ये एक एक्चुअल बात है, ठीक है। तो हम चलेंगे ए बी सी डी के हिसाब से। सबसे पहले उन देश के नाम लेंगे हम जो ए से शुरू होते हैं, फिर बी से, सी, डी, ई, एफ और इस तरीके से आगे बढ़ेंगे। पूरा ए से लेके जेड तक जितने भी देश के नाम हैं उन सब के देशों की हम राष्ट्रपति की और प्राइम मिनिस्टर की सैलरी जानेंगे इस video के अंदर, ठीक है। और हम उस सैलरी को दो तीन तरीकों से जानेंगे। पहले तो उस देश की जो करेंसी है उसके हिसाब से जानेंगे, फिर उसी करेंसी को डॉलर में बदलेंगे, ठीक है, डॉलर के हिसाब से जानेंगे, और उसके बाद हम उसको Per Capita इनकम से भी डिवाइड करेंगे, ठीक है। GDP Per Capita होता है, GDP होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, मतलब पूरे देश का, हर दुनिया के खुद के पूरे देश की एक GDP होती है। GDP मतलब उस पूरे देश के पास कितना रुपया है या कितना पैसा है, कितना डॉलर है, कितना दिनार है, कितना यूरो है या कितना युआन है, ठीक है, ये सब उसका फिक्स होता है। मतलब हर देश के पास GDP फिक्स होती है। हालांकि वो साल भर, पूरे साल भर के हिसाब से निकालते हैं कि इस साल इस देश की GDP कितनी है। अब जो देश पूरे साल भर में जितनी ज़्यादा मेहनत करेगा, जितने ज़्यादा प्रोडक्ट बनाएगा, जितने ज़्यादा गुड्स बनाएगा, सर्विसेज देगा, जितने ज़्यादा इन चीज़ पर वर्क करेगा, हो सकता है उसकी GDP उतनी ज़्यादा हो। मान के चलिए कोई देश ऐसे हैं जो कि ज़्यादा चीज़ें बना रहे हैं अपने देश में और दूसरे देशों में बेच रहे हैं, ठीक है। तो इससे क्या होता है, इससे ये होता है कि उस देश उस देश के पास पैसा ज़्यादा आ जाएगा। ऑब्वियस सी बात है, आपका देश है और आप अपने देश के अंदर ज़्यादा चीज़ें बना रहे हो और आप दूसरे देश में भेज रहे हो, बेचने भेज रहे हो, बेच, बेच, बेचने जा रहे हो, बेच रहे हो, ठीक है। तो इससे आपके देश के पास पैसा बहुत आएगा। तो इस तरीके से आपका देश आगे निकल जाएगा और दूसरे देश पीछे रह जाएंगे। तो ये होता है GDP. इसीलिए आप देखोगे कि कुछ देश आज के समय पे जिनकी GDP नीचे को है। हो सकता है कल को आने वाले समय में वो देश का GDP और ऊपर चला जाए। जैसे india देश की बात करूँ तो India India top five GDP इस कंट्रीज़ में आता है। इसी तरीके से china, अमेरिका और germany ये और जापान, ये पांच ऐसे देश हैं दोस्तों जो टॉप फाइव GDP इनकी है। मतलब कि सबसे ज़्यादा पैसा जो है इन पांच देशों के पास है पूरे दुनिया में, ठीक है। मतलब सबसे ज़्यादा मनी जो है इन्हीं पांच देशों के पास है दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा। इसका कारण यह है दोस्तों कि ये लोग ज़्यादा इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते होंगे, ज़्यादा गुड्स और सर्विसेज पर ध्यान देते होंगे, इस चक्कर में इनका GDP इतना ज़्यादा है। अब मान के चलिए कल को इन पांचों में से कोई सा भी ऐसा देश ऐसा करता है कि वहाँ पर ज़्यादा गुड्स नहीं बनाता, ज़्यादा चीज़ें नहीं बनाता है, सर्विसेज नहीं देता है, सामान नहीं बनाता है, नई नई टेक्नोलॉजी अपने देश में नहीं बनाता है, तो हो सकता है कि उसका देश, वो जो देश होगा वो हो सकता है कि कल को नीचे आ जाए। सपोज मान लेते हैं कि जापान कल को अगर ज़्यादा गुड्स ना बनाए, ज़्यादा सर्विसेज ना दे, ज़्यादा टेक वाली चीज़ें ना करे, कुछ एडवांस चीज़ ना करे, कुछ ऐसे सर्विस ना दे दूसरे लोगों को, दूसरे देश के लोगों को, अपने देश से बनाए हुए प्रोडक्ट्स दूसरे देश की तरफ ना लेकर जाए ज़्यादा, तो हो सकता है कि जापान नीचे चला जाए GDP में। ये होता है GDP, और GDP बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैं आपको बताने वाला हूँ। GDP Per Capita होता है दोस्तों, आप पूरे देश के पास कितना इकोनॉमी है, पूरे देश का इकोनॉमी होता है फिक्स, पूरे देश के पास कितना पैसा है या कितना रुपया है। मैं बेसिकली इसको पैसा कहूँगा, आप इसको अपने अपने देश के हिसाब से इसको डॉलर, यूरो, यूरा, युआन, दिनार, उस तरीके से आप कन्वर्ट कर लेना। आपको पता है हर देश में करेंसी अलग अलग चलती है, पाउंड है, ठीक है, कहीं पर दिनार है, कहीं पर रुपए है, अलग अलग नाम है करेंसियों के अलग अलग देशों में, ठीक है। तो आप उसको कन्वर्ट कर सकते हो, ऑनलाइन कन्वर्टर्स आते हैं, ऑनलाइन आप इसको कन्वर्ट कर सकते हैं, किसी भी देश का करेंसी दूसरे देश की करेंसी के साथ एक्सचेंज कर कर आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो वो हमारा अलग चीज़ है। GDP Per Capita होता है दोस्तों, GDP मतलब हो गया आपके पूरे देश का इकोनॉमी, Per Capita मतलब पर पर्सन, मतलब आपको करना क्या है, पूरे देश का GDP निकालना है, पूरे देश का इकोनॉमी निकालना है और उसको पूरे देश की जनसंख्या से डिवाइड मारना है। उसके बाद आपको मिलता है कि पर व्यक्ति, उस, उस देश के पर व्यक्ति के पास कितना धन है होना चाहिए, वो आपको पता लग जाता है। कितना धन है वो नहीं, कितना पैसा उसके पास है वो नहीं, बल्कि कितना उसके पास होना चाहिए वो पता लगता है। तो GDP Per Capita से आप ये समझ सकते हैं कि इस देश के पास, मान के चलिए इस देश में अगर 200 लोग रहते हैं और इस देश के पास अगर पूरे के पूरे 2000 रुपये हैं, पूरा के पूरा मान, मान लेते हैं एक देश है, उस देश के पूरे देश के पास सिर्फ 2000 रुपये हैं और उस, उस पूरे देश में सिर्फ 200 लोग रह रहे हैं, तो 2000 रुपये हैं और 200 लोग रह रहे हैं, तो इसका मतलब किस हर एक व्यक्ति के पास कितने रुपए होने चाहिए ये हम निकालेंगे। तो हम क्या करेंगे, 2000 को 200 से डिवाइड कर देंगे, यानी सिंपली सिंपल मैं आपको बताऊं तो 200 को 20 से डिवाइड कर देंगे, यानी कि हम 20 को 2 से डिवाइड कर देंगे, यानी हर व्यक्ति के पास 10-10 रुपए होने चाहिए। ये हमें लग गया, ये होने चाहिए, उसके पास है या नहीं ये तो हम भी जानते हैं, इतना नहीं होगा, लेकिन इतना होना चाहिए अगर उसकी GDP ऐसी है तो, है ना, ये होना चाहिए। तो आपको इस तरीके से आप GDP Per Capita से भी आप निकाल पाएंगे। तो हर देश का GDP Per Capita होता है, क्योंकि हर देश की पॉपुलेशन फिक्स है, हर देश का GDP फिक्स है, साल भर में एक बार निकाला जाता है GDP, ठीक है। पूरे देश का GDP साल भर में काउंट किया जाता है, पूरे साल भर के हिसाब से निकालते हैं कि इस देश का GDP कितना है, और पूरे साल भर में पता लगाते हैं उस देश की जनसंख्या कितनी है, और उस देश की GDP को जनसंख्या से डिवाइड कर कर जो अमाउंट आता है, जो नंबर आता है, वो GDP Per Capita होता है, ठीक है। अब उसका फ़ायदा यहाँ पर क्या है, उससे ये पता लगेगा कि उस, उस देश के पर व्यक्ति के पास इतना, इतना रुपया या इतना डॉलर होना चाहिए, ठीक है। और उसके हिसाब से प्रधानमंत्री कितना ले रहा है वो आपको पता लगेगा, सेम president कितना ले रहा है वो आपको पता लगेगा। अगर आप सीधा-सीधा उस देश के Prime Minister और president की सैलरी को सीधा-सीधा उस देश के GDP Per Capita से डिवाइड कर दोगे तो आपको ये पता लगेगा कि उस देश का प्रधानमंत्री उसी अपने ही देश के पर व्यक्ति के पास कितना पैसा होना चाहिए, उसका कितना टाइम्स ले रहा है, वो भी आपको पता लग जाता है। समझ रहे हो? हाँ, तो मैं आपको वो भी बताऊंगा। मतलब सपोज मान लेते हैं अफगानिस्तान का अगर Prime Minister है और अफगानिस्तान का प्रधानमंत्री अगर 24 लाख, आप ध्यान से सुनिए, 24 लाख अगर वो डॉलर ले रहा है पूरे साल भर में, ठीक है। अगर अफगानिस्तान देश का प्रधानमंत्री पूरे साल भर में 24 लाख डॉलर ले लेता है पूरे सैलरी के तौर पर, यहाँ पर वैसे महीने के हिसाब से नहीं बताया है, हो सकता है उस देश में उसको महीने के हिसाब से मिलता हो, हो सकता है उस प्रधानमंत्री को पूरे साल भर का सैलरी मिलता हो, देखिए, या फिर उसको महीने महीने पर मिलता हो। ये हमारा क्वेश्चन नहीं है, ये हमारा वो नहीं है टॉपिक कि हम इसको भी जानें कि उसको महीने में मिल रहा है सैलरी या साल पे मिल रहा है। हमें इसमें ये जानना है कि उस देश के अंदर हम ये मान लेते हैं कि अफगानिस्तान के pm को 24 लाख डॉलर रुपए पर पूरे साल भर में मिलते हैं, ठीक है, हमने ये जान लिया है ना। और उसके बाद हमने जाना उस देश का GDP Per Capita, जैसे कि अफगानिस्तान का GDP Per Capita है इकतीस हज़ार दो सौ तीस डॉलर है, ठीक है, इकतीस हज़ार दो सौ तीस डॉलर GDP Per Capita है अफगानिस्तान का। मतलब यह है कि अफगानिस्तान के हर एक व्यक्ति के पास इकतीस हज़ार दो सौ तीस डॉलर तो होने ही चाहिए, अगर इतने इतने में आप बांटते हो, ठीक है, इतने होने चाहिए, है ना। तो आप अगर अफगानिस्तान के pm की सैलरी से, पूरे साल भर की सैलरी से उसके पूरे साल भर का GDP Per Capita से अगर उसको डिवाइड करते हैं तो आपको ये पता लगता है कि अफगानिस्तान का प्रधानमंत्री ठीक है, कितने गुना सैलरी लेता है उस देश के पर व्यक्ति से। मतलब मान लेते हैं कि अगर अफगानिस्तान का प्रत्येक व्यक्ति के पास अगर इकतीस हज़ार दो सौ तीस डॉलर हैं, तो आप ये समझ लीजिए कि आपके देश का प्रधानमंत्री जो है अफगानिस्तान, आपके देश का जो प्राइम मिनिस्टर है वो आपके देश के पर व्यक्ति की सैलरी से लगभग लगभग पचास गुना ज़्यादा सैलरी ले रहा है, आप देख सकते हो। ठीक है, ये इसका मतलब है। तो ये कितनी ज़्यादा सैलरी हो जाती है, है ना। आप खुद सोचिए कि पूरी देश की जनसंख्या और उस पूरे देश की जनसंख्या को जब आप उस पूरे देश की इकोनॉमी से डिवाइड करते हैं तो आपको वो नंबर मिलता है जिससे ये पता लगता है कि उस देश के पर व्यक्ति के पास इतना रुपया होना चाहिए। ठीक है, वो है नहीं, वो तो आप भी जानते हैं, क्योंकि अगर आप हर एक व्यक्ति के पास अगर बराबर बराबर रुपया होगा तो इसमें कौन अमीर कौन गरीब आप कैसे बता पाएंगे, है ना। ऐसा होना नहीं, होगा भी नहीं। ऐसा कैसे हो जाएगा, आप खुद सोचिए। किसी देश के पास जितना भी धन है उसको पूरी जनसंख्या से डिवाइड करके आप ये तो निकाल ले रहे हो कि पर व्यक्ति के पास इतना रुपया होना चाहिए, ये तो आपने निकाल लिया, लेकिन है तो नहीं ना, वो हो भी नहीं सकता, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी ऐसे लोग हैं जिनकी बहुत सारी कंपनियाँ चल रही हैं, तो वो लोग ज़्यादा कमा रहे होंगे, और जो लोग छोटा बिजनेस कर रहे होंगे, छोटा व्यापार कर रहे होंगे, वो कम कमा रहे होंगे। जो कुछ कुछ छोटा मोटा धंधा कर रहे होंगे, छोटा सा काम करके पैसा कमाते होंगे, ऑब्वियसली बात है उनके पास पैसा उतना होगा नहीं, तो उनके पास उतना धन होगा नहीं। ठीक है, लेकिन एक एक्चुअल नंबर निकालने के लिए GDP Per Capita एक फैक्टर बनाया, जिससे ये डिसाइड हुआ कि पूरे देश की इकोनॉमी को पूरे देश की जनसंख्या से डिवाइड कर दो। डिवाइड मतलब भाग देना होता है, डिवाइड आपने पढ़ा होगा मैथ में, उसको आप सिंपल डिवाइड दे देते हो तो आपको ये पता लग जाता है कि उस देश में पर व्यक्ति के पास, उस देश में हर व्यक्ति के पास इतना अमाउंट ऑफ मनी होना चाहिए। ठीक है, अब इतना अमाउंट ऑफ मनी उसके पास होना चाहिए। और अगर आप ये देखना चाहते हो कि उस देश का प्राइम मिनिस्टर कितने टाइम्स ऑफ मनी ज़्यादा लेता है उस देश के प्रत्येक व्यक्ति की इनकम से, तो आपको पता लगेगा कि अफगानिस्तान का जो प्राइम मिनिस्टर है वो अपने ही देश के व्यक्तियों की सैलरी से पचास गुना ज़्यादा सैलरी लेता है। ठीक है, हम्म, हाँ सोचिए। उसी तरीके से अफगानिस्तान का एक पोस्ट है वहाँ पर लीडर। सोचिए कि किसी देश में प्राइम president बोला जाता है हेड ऑफ स्टेट को, यानी कि पूरे देश का जो हेड है उसको उस दे कोई कोई लीडर कह रहा है, कोई अपने देश में उस पूरे देश के हेड को president कह रहा है। इस तरीके से नाम उन लोगों ने दे रखा है। किसी किसी देश में तो पूरे देश का हेड कोई नहीं है, सिर्फ pm ही पोस्ट है। किसी किसी देश में ऐसा है कि उस देश में president पोस्ट नहीं है, उसमें governor general नाम से पोस्ट है। किसी देश में सिर्फ president ही होता है, प्राइम मिनिस्टर नहीं होता। किसी किसी देश में प्राइम मिनिस्टर नहीं होता है, president ही होता है। किसी देश में president पोस्ट नहीं होता है, सिर्फ प्राइम मिनिस्टर होता है। और किसी किसी देश में ऐसा होता है कि प्राइम मिनिस्टर और president दोनों पोस्ट होते हैं। और किसी किसी देश में आपके वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर की जगह कोई दूसरा नाम होता है उस पोस्ट का, और किसी किसी देश में president की जगह उस पोस्ट का नाम कुछ और होता है, ठीक है। हाँ, लेकिन याद रखिए गवर सरकार का हेड जनरली प्राइम मिनिस्टर कहा जाता है, या चांसलर भी हम उसको कह देते हैं कई बार, ठीक है। और दूसरा इसमें आपको बता दूं, और जो पूरे देश का हेड होता है उसको हम जनरली president लीडर कह देते हैं। मतलब हर देश अपने वहाँ पर पूरे कंट्री के हेड को कुछ कह रहा है, और हर देश अपने वहाँ पर पूरे देश की गवर्नमेंट के हेड को कुछ और पोस्ट का नाम कह रहा है। तो नाम से फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, आपको इनकी सैलरी से डिफरेंस पता चलना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले अफ़गानिस्तान की बात करूँ तो अफ़गानिस्तान के अंदर आपका जो वहाँ पर एनुअल सैलरी मिलता है स्टेट हेड को, मतलब कि कंट्री के हेड को। फिर से बता दूँ, यहाँ पर स्टेट मतलब देश की बात हो रही है, ठीक है। हाँ, जनरली हम world लेवल पर कंट्रियों को एक स्टेट कहते हैं, ठीक है। जैसे कि हम जनरली हम देश के एरिया को प्रोविंस कहते हैं, प्रोविंसेस कह देते हैं अगर एक से ज़्यादा है, और हम वैसे नॉर्मली एक को हम प्रोविंस कहते हैं, ठीक है। तो जनरली आप भी जानते हैं रशिया में या china में, chad में, यूक्रेन में, वहाँ पर प्रोविंसेस कहा जाता है, एरियाओं को प्रोविंसेस नाम देते हैं। वहीं आप भारत देश में जाते हो तो वहाँ पर वो लोग राज्य से कहते हैं कि भाई इतने राज्य हैं, इस तरीके से डिवाइजन डिवीज़न हो रखा है, ठीक है। लेकिन आप अगर बात करते हो china की या chad की बात कर लो, कनाडा की बात कर लो, या ऐसे कुछ इस तरीके के देश हैं जहाँ पर ये लोग प्रोविंसेस कहते हैं उनको, ठीक है। हम्म, तो उसी तरीके से ये लोग कंट्रियों को स्टेट कह देते हैं, मतलब world लेवल पर देश को स्टेट कहा जाता है, ठीक है। ये आप जनरली मान सकते हो। तो आपको बता दूं अफगानिस्तान, ठीक है, तो अफगानिस्तान के president जिसको हम लीडर कह रहे हैं उसको सत्ताईस लाख पैंतालीस हज़ार के करीब पूरे साल भर में रुपए मिल जाते हैं, ठीक है। रुपए नहीं है ये, ये एक डॉलर है, मैं आपको दिखा देता हूँ ये कौन सी, ये कौन सा अमाउंट है। और आप इसमें एक चीज़ और देखिए, ये दो हज़ार बीस के GDP Per Capita को लिया गया है। Nominal GDP per capita in 2021 local currency units provided by the IMF, International Monetary Fund है। बेसिकली एक इंटरनेशनल मतलब कि अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर मॉनेटरी फंड होता है जो इस चीज़ पे डिसाइड करता है, ठीक है। ये पता लगाते हैं इस चीज़ के बारे में, GDP की डिटेल्स यही लोग बनाते हैं। मतलब सोचिए इतने बड़े डेटा को रेडी किया जाता है आईएमएफ द्वारा, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ये सारी डिटेल बनाता है। GDP से जुड़ी हुई बातें बताना, GDP Per Capita तो आप खुद ही निकाल लेंगे जब आप देश की पॉपुलेशन और इकोनॉमी पता कर लेते हैं, उसके बाद आपको सिर्फ डिवाइड करना है, ठीक है। तो अफ़गानिस्तान की बात करूँ तो अफ़गानिस्तान के अंदर जो करेंसी है उसका नाम आप पढ़ सकते हैं। हर देश का अपना एक्चुअल में इंडिविजुअल करेंसी चलता है। तो अफ़गानिस्तान के अंदर जो लीडर है, मेन लीडर पूरे देश का, उसका जो पूरे साल भर का सैलरी है वो आपका twenty seven lakh forty five thousand तक का है। अब ये किसके अंदर है, ये डॉलर में है या रुपीज़ में है, तो यहाँ पर आप देखिए तो ये डॉलर में है, ठीक है। तो ये हम डॉलर में समझ रहे हैं, तो आप मान के चलिए उसको सत्ताईस लाख पैंतालीस हज़ार डॉलर पूरे साल भर में मिल जाते हैं अफगानिस्तान के president को या लीडर को। और वहीं उसके प्रधानमंत्री को कम सैलरी मिलता है, आप ऑब्वियस सी बात है उसको कम ही मिलेगा क्योंकि वो गवर्नमेंट का हेड है और दूसरे वाला व्यक्ति जो है वो पूरे देश का हेड होता है। तो इस तरीके से Prime मिनिस्टर को जो वहाँ पे अफगानिस्तान में सैलरी है पूरे एनुअल का वो चौबीस लाख का है। तो आप इस तरीके से देख सकते हो। दूसरा आपको देखना है कि हेड ऑफ स्टेट का एनुअल सैलरी USD फ्रॉम 2019 IMF exchange rate, ठीक है, तो वो मैं आपको बता देता हूँ, ये डॉलर में आ चुका है। सैलरी USD फ्रॉम 2019 IMF exchange rate इतना है, ठीक है, ओके ओके समझ आ गया। अफगानिस्तान देखिए, इसमें मैं आपको क्लियर बता दूं, जो अफगानिस्तान देश है उसकी खुद की करेंसी जो है उसके उसकी खुद की करेंसी में इन लोगों को ये अमाउंट मिल रहा है सत्ताईस लाख पचास पैंतालीस हज़ार और चौबीस लाख के करीब pm को मिल रहा है। ये अफगानिस्तान की करेंसी है, ठीक है। अगर आप पूछोगे कि वहाँ अगर इसको आप डॉलर में कन्वर्ट करते हो तो आप देख सकते हो कि अफगानिस्तान के लीडर को यानी कि president आप कह सकते हो तो थर्टी सिक्स थाउजेंड मिल जाते हैं डॉलर में। थर्टी सिक्स थाउजेंड डॉलर एक वो अमाउंट है। अगर आप इसको अगर रुपए में कन्वर्ट करते हो तो आप इसको सौ से मल्टीप्लाई कर सकते हो तो आपको मिल जाता है लगभग लगभग पैंतीस लाख या चौंतीस लाख के करीब अमाउंट आ जाता है। मतलब पूरे साल भर में अफगानिस्तान के president को पैंतीस लाख के करीब अमाउंट आ जाता है। मतलब अफगानिस्तान का जो लीडर है, अफगानिस्तान का जो president है, उसको पूरे साल भर के अंदर आप मान के चलिए थर्टी फाइव लाख तक का अमाउंट उसके पास आता है, ठीक है। इसी तरीके से वहाँ के Prime मिनिस्टर के पास लगभग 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 तीस लाख रुपए तक का अमाउंट उसके पास आता है। ये रुपए में निकल के आ चुका है। इसी को आप डॉलर में तो देख ही रहे हो, ये डॉलर में है, ठीक है। रुपए में आपको बता दिया, सौ से मल्टीप्लाई कर लेना और कुछ अमाउंट घटा भी लेना, क्योंकि एक्चुअल में डॉलर का कंपैरिजन सौ रुपये से नहीं है, एक्चुअल में एट्टी या एट्टी फाइव रुपीज़ से आप कन्वर्ट करोगे तो एक्चुअल में वन डॉलर के इक्वल हो जाता है। तो इस तरीके से आप कंपेयर कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, भारत देश का जो है ना, भारत देश की अगर आप बात करो तो भारत देश का करेंसी गिरा है। आप भी जानते हैं कि पहले जो है आपका आपका वन डॉलर के बराबर कम रुपए होते थे, अब आपको ज़्यादा रुपए लगाकर वन डॉलर के बराबर पहुंचना पड़ रहा है। जबकि आप पहले जितने रुपए में आज आप वन डॉलर के बराबर हो, कुछ सालों पहले आप वन डॉलर के बराबर लगभग साठ पचास रुपए में भी आ जाते थे, और आज आप देखिए वन डॉलर के बराबर आने में आपको अस्सी पिचासी रुपए के करीब लगते हैं। यानी आपका करेंसी कमज़ोर हुआ है, आपका करेंसी गिरा है, और दूसरे देश का करेंसी तो बढ़ ही रहा है। आप जानते ही हो, अमेरिका आगे निकल रहा है, china, जापान, ये सब लोगों का करेंसी आगे इसीलिए बढ़ रहा है क्योंकि आप खुद जानते हैं कि India में ना तो एम्प्लॉयमेंट मिल रहा है लोगों को, जॉब मिल नहीं रही है, ऑफिस खाली पड़े हुए हैं, वैकेंसियाँ उनकी आ नहीं रही हैं। इस तरीके का सीन भारत देश में चल रहा है। अगर बात करूँ अफ़गानिस्तान की, तो अफ़गानिस्तान की खुद की जो करेंसी है उसके हिसाब से तो वहाँ के जो लीडर हैं, यानी जो वहाँ के खुद के अफ़गानिस्तान की भी करेंसी जो है अमेरिका के करेंसी से कम है, छोटी है। आप खुद कंपेयर करके देखिए, जब अफ़गानिस्तान के president को मिल रहे हैं 28 लाख उसकी खुद की करेंसी, और वहीं उसको डॉलर में मिल रहे हैं छत्तीस हज़ार डॉलर, यानी ऑलमोस्ट आप इसको मान सकते हैं लगभग लगभग पैंतीस लाख, यानी कि आप सोचिए पैंताल पैंतीस लाख यानी थर्टी फाइव लाख रुपीज़ अफ़गानिस्तान के president को मिलते हैं पूरे साल भर में, ठीक है। पैंतालीस लाख थर्टी फाइव यानी पैंतीस लाख, पैंतीस लाख रुपए अफ़गानिस्तान के president को पूरे साल भर में मिलते हैं। अगर उसकी करेंसी की बात करूँ तो उसकी खुद की करेंसी 28 लाख हो जाती है, उसकी खुद की करेंसी का कोई नाम होगा वो, ठीक है। बाकी इन लोगों ने अपने यहाँ पर देखिए दो तरीके से इस, इस सैलरी को बताया है। एक इन्होंने बताया है डॉलर से, दूसरा इन लोगों ने अपने खुद के करेंसी से बताया है और डॉलर से बताया है। बाकी आप अपने अपने देश के हिसाब से कन्वर्ट भी कर सकते हो, और आप ये भी देख सकते हो कि उस देश की पर पर्सन की इनकम से कितना टाइम्स ज़्यादा वो पोस्ट वाला व्यक्ति सैलरी ले रहा है। यानी अफ़गानिस्तान का प्राइम मिनिस्टर और यहाँ पर लीडर, वो दोनों ही अपने देश की जनसंख्या के पर व्यक्ति की इनकम का 50 से 60 टाइम्स सैलरी लेते हैं। आप खुद देखिए इसका मतलब क्या होगा, आप खुद पढ़िए। हेड ऑफ स्टेट सैलरी यानी कि जो आपका लीडर है उसका सैलरी, उसको उन्होंने कर दिया divide by GDP per capita, है ना। और यहाँ पे आप देखते हो तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, GDP Per Capita से आप डिवाइड करते हैं तो आपको मिल जाता है। यहाँ पर GDP Per Capita इन्होंने बताया नहीं है, है ना, लेकिन आप खुद देखिए, आप इनके GDP Per Capita से इसको डिवाइड कर देते हो तो आपको साफ-साफ मिल जाता है कि ये लोग कितना टाइम्स ज़्यादा सैलरी लेते हैं अपने देश के पर पर्सन की इनकम से, ठीक है, पर पर्सन की इनकम से। हम ऐसा तो नहीं मान सकते ना कि हर व्यक्ति की इनकम सेम होती है देश के अंदर, कोई ज़्यादा बड़ी पोस्ट पर होता है, कोई छोटी पोस्ट पर होता है, इसीलिए तो GDP Per Capita नाम का टर्म्स इन्होंने बनाया है ना। दूसरा हमारे पास आ जाता है अल्बानिया। अल्बानिया भी एक देश है, है ना। अल्बानिया के president की सैलरी मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले करेंसी समझिए। अल्बानिया के अंदर एक करेंसी है जिसका नाम है lek. Lek is the currency of Albania historically, मतलब एहतियात से, मतलब पहले से फॉलो कर रहे हैं वहाँ पे। It was sub divided into hundred qintars. Hundred qintars क्या होता है, जैसे आप जानते हो भारत देश में एक रुपया जो होता होता है वो 100 पैसे के बराबर होता है। उसी तरीके से अल्बानिया के अंदर जो दो जो वहाँ का करेंसी है उसका नाम है लेक, एल उसका सिंबल है, लेक कहा जाता है, लेक, और वो लेक ऐसा करेंसी है जिसको आप पर वन लेक वो आपका इक्वल्स टू हंड्रेड क्विंटार कहा जाता है उसको, ठीक है। तो इस तरीके से आप देखते हो। तो अल्बानिया देश की बात करूँ तो अल्बानिया में लेक नाम का करेंसी है, तो लगभग तीस लाख लेक पूरे साल भर में वहाँ के राष्ट्रपति को मिलता है। और अगर मैं बात करूँ इसी को डॉलर में कन्वर्ट करने के लिए तो डॉलर में अट्ठाईस हज़ार के करीब हो जाता है, यही अमाउंट हो जाता है, ठीक है। हाँ, इसी को इन्होंने डॉलर में कन्वर्ट कर दिया है। तो आप देखिए यहाँ पर, तो इसमें आपका अट्ठाईस हज़ार डॉलर आ जाता है। अट्ठाईस हज़ार डॉलर कितना हो जाता है रुपए में, तो रुपए में अट्ठाईस हज़ार डॉलर आपको करना क्या है, इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको मिलेगा लगभग अट्ठाईस लाख, कुछ अमाउंट घटाना है आप लोगों को, तो आपको मिल जाएगा वही छब्बीस या सत्ताईस लाख रुपए पूरे साल भर में अल्बानिया के राष्ट्रपति को मिलते हैं। उसी तरीके से आप वहाँ के प्राइम मिनिस्टर का सैलरी देख सकते हो, उन्हीं के करेंसी में भी और डॉलर में भी, ठीक है। एक चीज़ और यहाँ लिखी हुई है, head of, head of government annual salary USD from 2019 के आईएमएफ एक्सचेंज रेट के हिसाब से। एक्सचेंज रेट क्या होता है, जो आपको बता दूं, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड तय करता है कि उस देश का करेंसी दूसरे देश के कितने करेंसी अमाउंट में बदला जाएगा। मतलब अगर आपके देश में सौ डॉलर आपके पास हैं तो आप भारत देश चले जाओ, आपको सौ डॉलर के बदले, बदले में भारत देश अपनी कितने रुपए आपको देगा, वो कैसे तय होता है, तो वो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड तय करेगा कि आप भारत देश में जाओगे तो वहाँ आप अपना सौ डॉलर दोगे तो आपको उसके बदले कितने रुपए मिलेंगे। ये तय करने का काम भारत सरकार का नहीं होगा, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का होगा, ठीक है। अब उसके अंदर कौन-कौन आएगा, भारत देश से आरबीआई आ सकता है, दूसरे देश से दूसरी सेंट्रल बैंक्स आ सकते हैं, तो इस तरीके से ये हो सकता है। तो अल्बानिया देश की मैं आपको बता रहा था, तो अल्बानिया देश के प्राइम मिनिस्टर की सत्ताईस लाख लेक वहाँ का करेंसी है लेक, जैसे भारत में रुपए हैं, अमेरिका में डॉलर, उसी तरीके से अल्बानिया में वहाँ पर लेक नाम का करेंसी है और सत्ताईस लाख चवालीस हजार लेक मिलते हैं वहाँ के प्रधानमंत्री को पूरे साल भर में, जो कि डॉलर में होते हैं पच्चीस हजार। यानी रुपए में अगर मैं आपको इसको बदल के बताऊं तो अल्बानिया देश के प्रधानमंत्री को जो पूरे साल भर की सैलरी मिलती है वो चौबीस लाख रुपए बनती है। मतलब पूरे साल भर में चौबीस लाख रुपए अल्बानिया देश के प्रधानमंत्री को मिलते हैं, जो कि उसी देश के पर व्यक्ति की सैलरी का पाँच गुना होता है। मतलब उसी के देश के लोग जितना कमा रहे हैं, अगर नॉर्मल लोगों की बात कर लूँ, जनरली लोग जितना कमा रहे हैं उसका पाँच टाइम्स वहाँ का प्रधानमंत्री ले रहा है, समझ रहे हो। ये इसका साफ साफ हो जाता है। मतलब जहाँ पर उसी के देश के पांच लोगों का टोटल घर चल रहा है, वहाँ से उस प्रधानमंत्री का अकेले का घर चल रहा है। आप इस तरीके भी समझ सकते हो, ठीक है। GDP Per Capita का मतलब तो यही हुआ ना, तो उस GDP Per Capita का कितना टाइम्स वहाँ का प्रधानमंत्री सैलरी लेता है वो इससे आप जान सकते हो। तीसरा हमारे सामने अल्जीरिया है। अल्जीरिया भी अल्जीरिया भी एक देश है। अल्जीरिया में एट्टी फोर, एट्टी फोर लाख तक की वहाँ की अल्जीरिया की करेंसी लेता है वहाँ का president, जैसा यहाँ पर लिखा भी हुआ है। और उसी तरीके से वहाँ का प्राइम मिनिस्टर साठ लाख, आराम से साठ लाख अल्जीरिया करेंसी लेता है पूरे साल भर में। अगर इसको डॉलर में कन्वर्ट करते हैं दोस्तों तो पचास हज़ार डॉलर हो जाता है। यानी अल्जीरिया का प्रधानमंत्री कितने लेता है पूरे साल भर में सैलरी के तौर पर? वो लेता है पचास हज़ार डॉलर, जो कि करीब करीब अड़तालीस लाख रुपए होते हैं। मतलब पूरे साल भर में अड़तालीस लाख रुपए एक सैलरी के तौर पर अल्जीरिया का प्रधानमंत्री पूरे साल भर में ले लेता है। कितने बोले मैंने आपसे? अड़तालीस लाख। ध्यान से सुनिए, अड़तालीस लाख सैलरी पूरे साल भर में, यानी अगर बारह महीने भी होते हैं तो अड़तालीस को बारह से आप डिवाइड करेंगे तो आपको मिल जाएगा लगभग चार लाख रुपए पर मंथ हो जाते हैं। चार लाख रुपए हैं ये। इसको आप डॉलर में भी बदल सकते हो, चाहो तो अल्जीरिया की करेंसी में भी बदल सकते हो। अल्जीरिया का जो प्रधानमंत्री है वो अपने देश के general, अपने देश के Per Capita यानी पर पर्सन की सैलरी का चौदह गुना लेता है। मतलब जहाँ पर उसी, उसी के देश के लगभग चौदह लोग अपना पेट पालते हैं, उतनी सैलरी में वो उसके अकेले को उतनी सैलरी मिलती है, आप समझ सकते हैं। हालांकि वो देश का प्रधानमंत्री है, उसके पास बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बहुत सारी चीज़ें भी संभालनी होती हैं उसको, तो हम भी मान सकते हैं चलिए कोई दिक्कत नहीं है। हमारे देश की पॉपुलेशन में, हमारे देश में जितना व्यक्ति पर व्यक्ति जितना ले कमाता है, जितना उसके पास आता है, उसका आप दस पंद्रह गुना भी अगर कमा रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं है। आप क्योंकि बहुत कुछ संभाल रहे हो, आप देश को संभाल रहे हो, आपके पास देश के अंदर बहुत सी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हो। तो अंडोरा, अंडोरा का यहाँ पर फ्लैग आ जाता है। यहाँ पर देश के नाम के साथ साथ इन्होंने झंडों को भी लगा रखा है, जिससे कि क्लियर हो सके कि ये कौन सा देश है। कई बार लोग देश के नाम से देश को नहीं पहचानते, लेकिन झंडा देखकर समझ जाते हैं कि ये कौन सा देश है। तो अंडोरा नाम का जो देश है वहाँ बता दूं, अंडोरा में अभी तक कोई भी president या लीडर नहीं है पूरे देश का, क्योंकि एन ए मोनार्क लिखा हुआ है, मतलब कि कोई दे, उस, उस पूरे देश में अभी तक कोई president या लीडर पोस्ट नहीं है, सिर्फ प्राइम मिनिस्टर है वहाँ पे, ठीक है। और वहाँ की करेंसी का नाम आप पढ़ते हो तो वहाँ पर जो करेंसी है वो है यूरो। यूरो जैसे डॉलर है उसी तरीके से है यूरो। तो अंडोरा में यूरो चलता है और यूरो की आप देख सकते हो वहाँ का प्राइम मिनिस्टर को पैंसठ हज़ार यूरो मिलते हैं, जो कि ऑलमोस्ट हो जाते हैं सेवेंटी थ्री थाउजेंड डॉलर के करीब, यानी करीब करीब आप मान सकते हैं ये अमाउंट जो आपका आता है। मैं आपको बता देता हूँ, अंडोरा के प्राइम मिनिस्टर को पूरे साल भर के अंदर जो रुपए उसके पास उसके, उसके बैंक अकाउंट में आ रहे होंगे प्राइम मिनिस्टर के, अंडोरा के प्राइम मिनिस्टर के बैंक अकाउंट में पूरे साल भर में सत्तर लाख रुपए आते हैं। सत्तर लाख रुपए उस व्यक्ति के अकाउंट में आते हैं as a prime minister salary के तौर पर, जो कि होता है उसके खुद के देश के हर व्यक्ति की आ, कमाई का दुगना, यानी कि जहाँ उसको जितनी सैलरी मिल रही है उतने में उस देश के हर व्यक्ति जो काम कर रहे होंगे वहाँ पर वो दो व्यक्तियों की मिलाकर होगी। समझ रहे हो? इस तरीके से आप समझ सकते हो। तो अंगोला अगले नंबर पर है। अंगोला में प्राइम मिनिस्टर नाम का पद नहीं है। अंगोला देश के अंदर सिर्फ राष्ट्रपति नाम की पोस्ट है, उसका सैलरी आप पढ़ सकते हो और उसके साथ साथ आप उसके देश की करेंसी को समझोगे, उसके बाद उसको कन्वर्ट करना है डॉलर में और फिर देखना है कि Per Capita इनकम जो आपकी आती है GDP Per Capita से वो कितना टाइम्स है, वो आपको यहाँ से मिल जाएगा। ठीक है, अंगोला के बाद एंटीगुआ एंड बार बरबुडा नाम का एक देश है, उधर उधर वहाँ पर president पोस्ट नहीं होता, वहाँ पर होता है governor general. Governor general नाम से पोस्ट होता है, वहाँ पर राष्ट्रपति नहीं होता, वहाँ पर governor general होता है, पूरे देश का हेड, पूरे देश का मेन व्यक्ति वही है, मतलब हेड वही है, पावरफुल व्यक्ति वही होता है। उसके बाद प्रधानमंत्री आता है। हर देश की सबसे ताकतवर व्यक्ति कभी भी प्राइम मिनिस्टर नहीं होता है, या तो governor होता है, general governor होता है, या फिर president होता है। अगर आपके देश में प्रधानमंत्री पोस्ट सिर्फ प्रधानमंत्री पोस्ट ही है और राष्ट्रपति पोस्ट है ही नहीं, तो तो फिर वही वही व्यक्ति हेड होगा। ठीक है, तो एंटीगुआ एंड बारबुडा में आप देखते हो तो बारबुडा एक देश है और वहाँ पर governor को मिल रहे हैं लगभग एक लाख आठ हज़ार करेंसी मिलता है। इनके करेंसी का नाम मैं आपको बता देता हूँ, ईस्टर्न कैरिबियन डॉलर। ठीक है, डॉलर अलग चीज़ है और ईस्टर्न कैरिबियन डॉलर अलग चीज़ है, जो इनका खुद का करेंसी है। और प्राइम मिनिस्टर का भी आप देख सकते हो, डॉलर में आप इसको बदल के देख लेना। और इन्होंने पर GDP Per Capita इन्होंने अभी तक नहीं बताया कि इनके वहाँ पर क्या है। वैसे इंटरनेट पर चेक करोगे तो पता लग जाएगा। Wikipedia वेबसाइट पर अभी तक नहीं डाला गया है किसी के भी द्वारा, आप डाल सकते हो। अर्जेंटीना की बात कर लेता हूँ तो अर्जेंटीना में president का पोस्ट है, प्रधानमंत्री वहाँ नहीं है। अर्जेंटीना के अंदर चौबीस लाख नाइन्टी सिक्स थाउजेंड वहाँ की करेंसी मिलती है, जो कि डॉलर के अंदर पचास लाख डॉलर होती है। रुपए के अंदर लगभग लगभग उनचास लाख रुपए पूरे साल भर के होते होंगे। ठीक है, तो अर्मेनिया, अर्मेनिया में आप पढ़ सकते हो, अर्मेनिया के president का सैलरी, प्राइम मिनिस्टर का सैलरी, डॉलर में कन्वर्जन, इस तरीके से आप देख सकते हो। तो हम आपके लिए ये सारी चीज़ छोड़ देते हैं, हम समझते हैं ये सारी चीज़ आप पढ़ सकते हैं। हम सीधा आप देश के नाम लेते हुए आगे बढ़ते हैं। आप इन सबको पढ़ लेना कि president और प्राइम मिनिस्टर को कितना सैलरी मिल रहा है, डॉलर में कन्वर्ट होके कितना आएगा, और देश के प्रत्येक व्यक्ति के सैलरी का कितना गुना कितना गुना सैलरी उस देश का राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ले रहा है। ठीक है, वो बात अलग है कि देश का पैसा अगर लूटा जा रहा है, अलग से कहीं कुछ छुपाया जा रहा है, है ना, और ये सब कर रहा है कोई, तो वो तो अलग चीज़ है। लेकिन ऑफिशियल तौर पर जो सरकारी तौर पर इन लोगों को मिलना है वो इससे ये सब मिलेगा, ठीक है। मैं किसी भी प्राइम मिनिस्टर को, किसी भी governor को और किसी भी राष्ट्रपति को साफ-साफ ये नहीं कह रहा कि ये लोग चोरी कर रहे हैं सरकार का पैसा, लोगों का पैसा, बल्कि मैं ये कह रहा हूँ जो कर रहे होंगे तो वो ये बात जानते भी होंगे कि वो लोग डेफिनेटली अगर कर रहे होंगे तो एजेंसियां भी हैं इन चीज़ों की हर देश के अंदर, तो इससे तो कोई बचा ही नहीं है। लेकिन इनको जो सैलरी मिलता है वो मैं आपके सामने रख के बता रहा हूँ कि किसको कितना सैलरी मिल रहा है, ठीक है। अलग से साइड इनकम होती है, घूसखोरी होती है, लोगों का पैसा लूटा जाता है या अलग से कुछ किया जा रहा है, वो तो इनको ही पता होगा। और उसके आगे भी वही भी आप भी जानते हो, तरह तरह की चीज़ें खुली हुई हैं देश में, इस तरीके की एजेंसियां भी होती हैं जो, जो इनके अंडर काम नहीं करती हैं, ठीक है। हाँ, होती गवर्नमेंट की ही है लेकिन इनके अंडर नहीं होती हैं, ये चीज़ आप भी जानते हो, ठीक है। तो ये सब इस इनको बस इनकी मेन मेन सैलरी बताए जा रहा हूँ मैं, तो वो आप सुन सकते हैं। तो अर्जेंटीना की, अर्जेंटीना की आपने सुन ली, आर्मेनिया की आप देखना, ऑस्ट्रेलिया की, ऑस्ट्रिया की, अर्ज-, अजरबैजान एक देश है वहाँ की आप देख सकते हो। याद रखें हर देश का खुद का एक अलग करेंसी है और डॉलर के साथ इसलिए कंपेयर किया जाता है क्योंकि जनरली दुनिया के अधिकतर देश में डॉलर चलता है, ठीक है, इसी वजह से डॉलर से हम बदलते हैं। और डॉलर एक ताकतवर करेंसी है, मतलब कि सबसे नंबर वन पर तो नहीं है लेकिन ताकतवर करेंसियों में आता है, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया, ऑस्ट्रिया, अजरबैजान, बहामस और Bahrain, Bangladesh, Barbados, Belgium, Bhutan और बोट्सवाना और ब्रूने, Cambodia और म-, और मदागस्कर। मदागस्कर में प्राइम मिनिस्टर का पोस्ट नहीं है, वहाँ पर एक राष्ट्रपति का पोस्ट है। हालांकि इनके पास जानकारी नहीं है कि वहाँ के राष्ट्रपति को कितना सैलरी दिया जा रहा है। Niger, North Korea, Thailand, Togo और इसके बाद, अ, उसके बाद यूनाइटेड किंगडम है। यूनाइटेड किंगडम में प्राइम मिनिस्टर का पोस्ट होता है और वहाँ पे उसको डॉलर में रुपए मिलते हैं, मतलब डॉलर में उसको सैलरी मिलती है दो लाख डॉलर। दो लाख डॉलर अच्छा खासा होगा यार, दो लाख डॉलर मतलब आप समझ रहे हो कितना हुआ। दो लाख डॉलर मैं आपको बता देता हूँ, दो लाख डॉलर हो जाता है भारतीय रुपए के अंदर लगभग लगभग डेढ़ करोड़ के करीब। डेढ़ करोड़ रुपए पूरे साल भर में यूनाइटेड किंगडम के प्राइम मिनिस्टर को मिल जाते हैं। सोचिए, डेढ़ करोड़ रुपए सैलरी के तौर पर पूरे साल भर में मिल जाना आसान बात नहीं है, ठीक है। तो उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं iran. iran का आप पढ़ सकते हो। iran के सुप्रीम लीडर का इन लोगों ने लिख रखा है जीरो, मतलब वहाँ के सुप्रीम लीडर को कुछ नहीं दे रहे हैं, वहाँ के सिर्फ president को दे रहे हैं। अब मैं इसके ऊपर बिलीव करता हूँ पूरा पूरा wikipedia के डेटा पर, ज़ीरो तो नहीं मिल रहा होगा, ये शायद कुछ एरर है शायद। और ले, लेच लेचटेंस्टेन, लेचटेंस्टेन नाम का एक देश है, तो वहाँ का आप पढ़ सकते हैं। प्राइम मिनिस्टर का पोस्ट है, वहाँ पर एक पोस्ट प्रिंस नाम से भी है। इन्होंने जीरो USD लिखा है। क्या वहाँ के प्रिंस को कुछ भी नहीं मिलता है? जैसा कि यहाँ लिखा है जीरो USD, मतलब तो यही हो जाता है कि वहाँ के प्रिंस को कुछ भी नहीं दिया जा रहा है, मुझे ऐसा लगता है। ठीक है, तो उस तरीके से आप देख सकते हो। आगे बढ़ते हैं तो वेटिकन सिटी, वेटिकन सिटी एक कंट्री है, ठीक है। लाओस, लाओस का आप पढ़ सकते हो। इसके साथ साथ साओ तोमे एंड प्रिंस, प्रिंसिप का आप पढ़ सकते हो। हाइती, हाइती का आप देख सकते हो, वहाँ पे हाइती वाले देश के अंदर राष्ट्रपति का तो पोस्ट है, लेकिन प्रधानमंत्री का पोस्ट इनके देश में है ही नहीं। इसी तरीके से एरिट्रिया, अब वहाँ के लोग जाने कि वहाँ का कैसा संविधान बना रहे हैं, क्या बना रहे हैं, किसको मतलब प्राइ-, प्राइम मिनिस्टर पोस्ट नहीं बना रहे। कुछ कुछ देश में राष्ट्रपति पोस्ट नहीं बनाया, कुछ कुछ देश में तो, अ, राष्ट्रपति पोस्ट की जगह उन्होंने general, अ, एक चांसलर पोस्ट बना दिया, या फिर उन्होंने बना दिया आपका अलग से general बना दिया, अलग से general पोस्ट हो गई, governor general नाम की पोस्ट हो गई। तो हाइती के अंदर तो president है, वहाँ का आप पढ़ सकते हो, उसको कितना सैलरी पूरे साल भर में मिलता है। एरिट्रिया, एरिट्रिया का आप पढ़ सकते हो, ग्यूनिया और बिसाऊ का पढ़ लो, श्रीलंका का, और मोल्दोवा और जिबूती और तुर्कमेनिस्तान, vietnam, किरीबाटी और यूक्रेन, यूक्रेन एक कंट्री है, मंगोलिया और सायरा लियोने, सायरा लियोने, ताजिकिस्तान और सर्बिया और सेनेगल और येमेन और उज्बेकिस्तान, चड और Solomon Island, Tunisia, North Macedonia और नेपाल और तुवालू और किर्गिस्तान और कैपे वर्दे और कजाकिस्तान, कजाकिस्तान और china का भी आप पढ़ सकते हो। अगर आप मेरे से पूछो दोस्तों, china में ना दो लोग हेड होते हैं। china में अगर गवर्नमेंट में हेड बात करूँ तो प्रीमियर नाम का एक पोस्ट होता है, हेड का नाम वहाँ पर प्रीमियर होता है, जिसको बाईस हज़ार डॉलर पूरे साल भर में मिलते हैं। वहाँ के पार्टी general सेक्रेटरी और president यानी राष्ट्रपति को भी बाईस हज़ार डॉलर पूरे साल भर में दिए जाते हैं। अ, उसके, उसके काम करने के उसके ऊपर कि भाई वो काम कर रहा है, देश संभाल रहा है, तो उसको उतने मिलते हैं। ग्यूनिया की बात करूँ तो ग्यूनिया में बाईस हज़ार के करीब USD मिल जाते हैं। USD मतलब United State of, United State of dollar आप कह सकते हैं, वहाँ के राष्ट्रपति को मिलते हैं। और सेचेल्स के देश के वाइस president और president है, वहाँ पर राष्ट्र, वहाँ पर प्राइम मिनिस्टर का पोस्ट नहीं है। बिलाइस का आप पढ़ सकते हो, बिलाइस, बिलाइस देश में आपको governor general और pm पोस्ट होता है। दूसरा यहाँ पर आ जाता है सूडान, सूडान में आप पढ़ सकते हो। उसके बाद बेनिन, ईस्ट, ईस्ट तो तिमोर और मिक्रोनेशिया और वानुआतु और मोंटेनेग्रो, मोंटेनेग्रो और बेलारस और डोमिनिका और बुर्किना फासो, ये सारे देश के नाम हैं। आप कई लोग कहेंगे ये भी कोई देश के नाम है। देखिए भाई, हो सकता है आपके लिए कॉम्प्लेक्स हो, एक्चुअल में यही नाम है उन देश के। बुर्किना फासो, सेंट लू, सेंट लूसिया और निकारागुआ और Bolivia, Myanmar, Central African Republic और बोस्निया एंड हर्जेगोवेनिया, गोविनिया, हर्जेगोविना और बोस्निया नाम का एक देश है, वहाँ पे प्रेसिडेंस नाम की पोस्ट है। क्रोटाई, क्रोटा, क्रोआटिया, क्रोआटिया नाम का एक देश है, Saint Vincent and the Grenadines और इथियोपिया और मोज़म्बिक्यू और बुरुंडी और तन-, तंजानिया है, वेनेजुएला है, होंडुरस है और सेंट किट्स एंड नेविस और Congo Democratic Republic of the इसका नाम है। और दूसरा indonesia है। indonesia के राष्ट्रपति को लगभग फिफ्टी टू थाउजेंड डॉलर मिलते हैं पूरे साल भर में, यानी करीब करीब भारतीय रुपए में ये पचास लाख होते हैं। यानी आप, अ, सोचिए कि indonesia देश के राष्ट्रपति को पूरे साल भर में पचास लाख रुपए मिलते हैं, जो कि एक अच्छा अमाउंट होता है, ठीक है। लेसोथो और ट्रिनिडैड एंड टोबागो और ग्रेनेडा और पोपुआ न्यू गिनिया और पेरू और मार्शल आइलैंड्स और साउथ सूडान, रोमानिया और एल सल्वाडोर, फिजी, जाम्बिया, गा-, गाबोन और गैम्बिया, ये सारे कंट्री के नाम है आप जितने भी सुन रहे हो। पाकिस्तान का आप देख सकते हो, आप सोचिए पाकिस्तान के राष्ट्रपति को काफ़ी अच्छा खासी सैलरी मिल रही है और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर भी अच्छी खासी सैलरी चार्ज कर रहे हैं, आप देख सकते हो। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री की सैलरी है, अ, चौदह हज़ार डॉलर, जो कि हो जाता है लगभग बारह लाख रुपए, यानी पूरे साल भर के हिसाब से बारह तेरह लाख रुपए, यानी पर मंथ एक लाख रुपए पाकिस्तान के pm को मिल जाते हैं। या लेकिन उस वहाँ के राष्ट्रपति की सैलरी उसके प्राइम मिनिस्टर से बहुत ज़्यादा है। आप खुद सोचिए, ये लगभग चार गुना है। वहाँ के प्रधानमंत्री की वैल्यू प्राय वहाँ के राष्ट्रपति के आ-, आगे शायद कुछ नहीं है, क्योंकि वहाँ का राष्ट्रपति लगभग चार टाइम्स उसको सैलरी मिल रहा है वहाँ के प्राइम मिनिस्टर से। मैक्सिको में आप देख सकते हो, वहाँ पे सिर्फ राष्ट्रपति पोस्ट है, होता है अभी तक, हो सकता है आगे चल के वहाँ पे pm पोस्ट बना दें, दूसरी पोस्ट बना दें। अब माली नाम के देश में आप पढ़ सकते हो किसको कितना सैलरी है। नाइजीरिया, पोलैंड और egypt, जमाइका और लतविया, माल्टा, malawi, Nauru और एस्टोनिया। और इसके बाद एस्टोनिया के बाद आ जाता है इक्वाडोर और घाना और मालदीव्स। मालदीव्स देश के president की अच्छी खासी सैलरी है, आप खुद देखिए लगभग यहाँ पर हो जाता है अस्सी हज़ार USD, अस्सी हज़ार USD हो जाता है लगभग पचहत्तर लाख रुपए पूरे साल भर में। पचहत्तर लाख रुपए पूरे साल भर में एक सरकारी व्यक्ति को मिल रहे हैं, हालांकि वो राष्ट्रपति है, ठीक है। बुल-, बुल्गारिया का आप पढ़ सकते हो और स्लोवेनिया और सामोआ और सन मारिनो और पनामा। india की बात कर लेते हैं अब भाई, भारत देश की बात आ चुकी है तो भारत देश की बात करें तो भारत देश के राष्ट्रपति को मिल रहे हैं पिचासी हज़ार डॉलर पूरे साल में। पिचासी हज़ार डॉलर एक भारत देश का राष्ट्रपति लेता है सैलरी के तौर पर, यानी करीब करीब भारत देश के राष्ट्रपति को पूरे साल में अगर पिचासी हज़ार डॉलर मिल रहे हैं, यानी करीब करीब उसको अस्सी लाख रुपए पूरे साल में मिल रहे हैं, यानी उसको पर मंथ में हो सकता है सात लाख के करीब रुपए मिलते हैं। मतलब कि भारत देश के राष्ट्रपति को सात लाख रुपए पर मंथ मिलते हैं, ठीक है। उसी तरीके से वहाँ के प्राइम मिनिस्टर को जो सैलरी मिलती है, आप मान सकते हैं कि वो लगभग होती है पैंसठ लाख पूरे साल भर की, यानी कि करीब करीब आप यहाँ पर देखते हो तो पाँच लाख, पाँच लाख के ऊपर मिल जाते हैं। मतलब आपके देश भारत देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बात करूँ तो नरेंद्र मोदी की सैलरी पूरे मंथ की पाँच लाख पचास हज़ार के करीब होगी, ठीक है। ये चीज़ मैंने आपको बता दी। ये कैसे पता लगा? ये ऐसे पता लगा, आप डॉलर को रुपए में बदलो और रुपए को आप डायरेक्ट बारह रुपए जो आएगा उसको बारह से डिवाइड करते हो तो आपको मिलता है कि आप पैंसठ लाख को बारह से डिवाइड करते हैं तो आपको जो नंबर मिलता है वो मिल जाता है लगभग लगभग पाँच लाख पचास हज़ार के करीब। मतलब कि भारत देश के प्रधानमंत्री को पाँच लाख रुपए मिल जाते हैं सैलरी के तौर पर हर महीने, राष्ट्रपति को मिलते हैं सात लाख, ठीक है, क्योंकि राष्ट्रपति पूरे देश का हेड है, ठीक है, और प्राइम मिनिस्टर उसके बाद आता है। हालांकि president के बाद सेकंड पर्सन वाइस president होता है, फिर फिर प्राइम मिनिस्टर होता है, फिर स्टेट के cm, governor वगैरह आते हैं। रवांडा की बात करता हूं दोस्तों तो रवांडा का आप पढ़ सकते हो, लिथुआनिया और लाइबेरिया और पलाऊ और सिप्रस और जॉर्जिया और गुयाना और मॉरिटियस, फिलीपाइंस, फिलीपाइंस भी एक देश है, पोर्टुगल और न, नमी, नमीबिया और इवोरी कोस्ट और Brazil और पाराग्वे, लीबिया और Republic of Congo, Costa Rica, Comoros और डोमिनिकन, डोमिनिकन रिपब्लिक है, पैलेस्टाइन है, उसके अलावा सोमालिया है, हंगरी है, स्लोवाकिया है, स्लोवाकिया, सुरीनेम और कोलंबिया, रशिया, उसके अलावा यूरुगुए और फिनलैंड, जिम्बाब्वे, फिनलैंड एक देश है, फिनलैंड के president का सैलरी काफ़ी अच्छा है दोस्तों, डेढ़ लाख के करीब डॉलर है। डेढ़ लाख डॉलर मतलब कितना हो जाता है मैं आपको बता देता हूँ, ये हो जाता है लगभग वन लाख डॉलर अगर होगा कहीं तो वो हो जाएगा लगभग एक करोड़ के समथिंग, तो वही हो जाता है डेढ़ करोड़ रुपए, रुपए में ये डेढ़ करोड़ आ जाता है, डॉलर में एक लाख चालीस हज़ार डॉलर है। जिम्बाब्वे, कज़ाक रिपब्लिक, लेबानन और इक्वेटोरियल गुआनिया और ग्रीस, इसराइल और ग्वाटेमाला और ताइवान, युगांडा और केन्या, france, चाइल, तुर्के, तुर्की एक देश है तुर्की, और South Korea, South America, South Africa है ये, साउथ अफ्रीका और न्यूजीलैंड और मलेशिया और germany, italy, कनाडा और मोरू Mauritania, Spain, Iceland. Spain के, स्पेन देश के अंदर आपको बता दूं king नाम से पोस्ट है, king, देश का king, रॉयल ग्रांड king, उसको तीन लाख डॉलर मिलते हैं। सोचिए तीन लाख डॉलर कितना हो जाएगा, लगभग दो करोड़ पचास लाख के करीब हो जाता है, क्योंकि तीन लाख को आपको सौ से मल्टीप्लाई करना है तो आपको मिलता है लगभग तीन करोड़ के अंदर कोई नंबर मिलता है, यानी दो करोड़ साठ लाख सत्तर लाख के करीब रुपए में मिलते हैं। ठीक है, Iceland, United States, Ireland, European Union, Morocco और स्विट्ज़रलैंड, हांगकांग, साइरिया, सीरिया नाम है इसका, Cameroon, Iraq, Jordan, Singapore, Tonga, Japan, Netherlands और ओमान, डेनमार्क, लग्जमबर्ग। इस लिस्ट में सारे ही देश हैं दोस्तों। ठीक है, इस लिस्ट के अंदर सारे के सारे देश इंक्लूड हैं। लुक्समबर्ग नाम के देश है एक दुनिया में। और मैं आपको बता दूं दोस्तों, जो आपको लिस्ट दिखाई जा रही है ना, ठीक है, ये आपको शायद कुछ अलग नहीं लग रहा। आप देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, ये लिखा है एक करोड़ तेईस लाख डॉलर। ये तो काफ़ी ज़्यादा है। एक करोड़ तेईस लाख डॉलर कितना हो जाता है, लगभग आप सोचिए नब्बे करोड़ रुपए पूरे साल भर में मिल रहे हैं वहाँ के ग्रैंड ड्यूक रॉयल ग्रांट को। और प्राइम मिनिस्टर को तो सिर्फ तीन लाख USD मिलता है लुक्समबर्ग के, लेकिन ग्रांड ड्यूक को, ग्रांड ड्यूक को लुक्समबर्ग के अंदर एक करोड़ तेईस लाख डॉलर मिलते हैं, यानी करीब करीब ये हो जाता है नब्बे करोड़ रुपए। सोचिए लुक्समबर्ग के अंदर नब्बे करोड़ सैलरी मिलती है वहाँ के ग्रैंड ड्यूक को। स्वीडन, स्वीडन है, नॉर्वे, कतर और मोनाको और एसवैटिनी, कुवैत और इसके बाद नेक्स्ट आपकी यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और सऊदी अरेबिया। तो इस तरीके से हमारा लिस्ट हो चुका है पूरा। बाकी कुछ और भी देश हैं आपके सामने, जैसे कि जॉर्जिया है, ऑल्सो क्लेम्ड बाय जॉर्जिया। एक स्टेट है दोस्तों आप लोगों का अब कहा अबखाजिया, अबखाजिया जिसको क्लेम किया गया है, ऑल्सो क्लेम्ड बाय, इसको जॉर्जिया ने क्लेम्ड किया है। इसी तरीके से कोसोवो है जो कि सेर्बिया ने क्लेम्ड किया है, ऑल्सो क्लेम्ड बाय सेर्बिया द्वारा क्लेम किया गया है। ये फॉलोइंग स्टेट वो हैं जिनको following states control their territories and are recognised by at least one UN member state. United Nations organisation में बहुत सारे देश हैं दुनिया के, दो तीन ऐसे देश हैं जो इससे बाहर हैं, बाकी सारे इसके अंदर हैं। तो वहाँ के president का सैलरी आप देख सकते हो कोसोवो का। तो इस तरीके से आपके सामने पूरा लिस्ट डिस्कस किया है। wikipedia कभी भी खुद से सारी जानकारी अपनी वेबसाइट पर नहीं डालता है, रेफरेंसेस आप खुद देखिए, यहाँ यहाँ से आती हैं जानकारी और आप में से ही लोग इधर जाकर सारा कुछ डालते हैं। और कई कभी भी ये जानकारी गलत इसलिए नहीं होती क्योंकि इस जान इस वेबसाइट पर कोई भी जानकारी आप जब डालते हो ना, तो आपसे ये जानकारी ली ही तभी जाती है जब वो ट्रस्टेड और एक्चुअल हो, सही हो। ठीक है, दूसरी हमारे सामने Political Salaries dot com website है, इसने भी इसी तरीके से तरीके की जानकारी दी है, लेकिन इसकी लिस्ट में सारे देश नहीं है। इसकी लिस्ट में सिर्फ कुछ देश हैं, लगभग 15 से 20 देश हैं, जिसमें अर्जेंटीना है, Austria, Australia, Bangladesh, Belgium, Brazil, Cameroon, Canada, Chile, China, Colombia, Croatia, Croatia और किज़ैक रिपब्लिक और डेनमार्क और एरिट्रिया और इसके अलावा एस्टोनिया और एथियोपिया और फिनलैंड, France और germany, गा, गाना, ग्रीस और हंगरी, आइसलैंड, india जैसे देश के नाम शामिल हैं। और आप इसमें पढ़ सकते हो, यहाँ पर उनकी भी सैलरी अच्छे से दी गई है। जैसे indonesia है, उसके साथ साथ आयरलैंड है, इसराइल, italy और जापान, इन सभी देश के नाम हैं इसके अंदर। और लीडर इसमें लिखा हुआ है, चांसलर है, प्राइम मिनिस्टर है, president है। उसके अलावा आप खुद पढ़िए, किसी देश में चांसलर होता है, किसी देश में राष्ट्रपति, किसी देश में प्रधानमंत्री। सबका सैलरी इन्होंने लोकल लेवल पर दिया है, उसके खुद के देश की करेंसी जो है उसमें बताया है, फिर उस लोकल करेंसी को डॉलर में बदल दिया है, ठीक है। और फिर इन्होंने GDP Per Capita बता दी उस देश की कितनी है, और उस देश की GDP Per Capita के हिसाब से आप देख सकते हैं कि ये लोग ये लोग जो सैलरी ले रहे हैं वो कितनी ले, ले रहे हैं, ठीक है। हाँ, तो अर्जेंटीना कितना सही है कि अर्जेंटीना अपने देश की GDP Per Capita के हिसाब से वहाँ का president सही सैलरी ले रहा है, यानी कि 18% ले रहा है वहाँ की GDP Per Capita से। लेकिन कुछ देश ऐसे भी हैं कि जो अपने देश की GDP Per Capita से लगभग छः गुना ज़्यादा सैलरी लेते हैं। ये देखिए, ये लोग छः टाइम सैलरी ले रहे हैं यहाँ के। ऑस्ट्रेलिया का pm जो है वो छः टाइम सैलरी लेता है अपने देश के GDP Per Capita से। वहीं austria देश का भी जो चांसलर है, चांसलर नाम का जो पोस्ट है, ये भी लगभग फोर टाइम्स सैलरी अपने GDP Per Capita से ले रहे हैं। आप देख सकते हैं ये ग्रीन ग्रीन मतलब ये बता रहे हैं कि कौन अपने देश की GDP Per Capita के अनुसार कितनी ज़्यादा सैलरी ले रहे हैं। अगर जहाँ ग्रीन है उसका मतलब ये है कि ये लोग अपने देश की GDP Per Capita से काफ़ी ज़्यादा सैलरी लेते हैं, ठीक है। आप खुद देखिए, अगर इन सब में मैं बात करूँ सबसे ज़्यादा कौन है तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे सामने है गाना। घाना नाम का जो देश है वहाँ का president जो है वो अपने देश की GDP Per Capita से लगभग सिक्स टाइम सैलरी ज़्यादा लेता है, जो भी पोस्ट पर होगा उसको मिल रही होगी, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया का तो भाई Prime Minister अपने देश की GDP Per Capita से छः टाइम्स ज़्यादा सैलरी ले रहा है, समझ रहे हो। तो इस तरीके से लिस्ट इंपॉर्टेंट तो है ही। अब आप कहोगे ये जानकारी आप कैसे बता रहे हो, क्या ये सब कुछ सही है, तो आप खुद देखिए ये सोर्सेज हैं गवर्नमेंट डेटा पोर्टल से ये अर्जेंटीना वाली जानकारी है, रेम्यूनरेशन ट्रिब्यूनल से ऑस्ट्रेलिया की डिटेल्स निकाली गई। वहीं मीडिया रिपोर्ट 2021 से यहाँ पर बेल्जियम की जानकारी हमारे पास आई थी। उसी तरीके से फिनलैंड की गवर्नमेंट ने ये जानकारी दी थी फिनलैंड वाले देश के लिए। इसी तरीके से आप थोड़ा सा नीचे आते हो तो आपको पता लगता है कि यहाँ पर आइसलैंड पार्लियामेंट ने जानकारी दी थी आइसलैंड देश के लिए। आइसलैंड देश के लिए जो pm का सैलरी का डिटेल है वो आइसलैंड के पार्लियामेंट ने दिया है। जैसा कि हमें पता है देश के हर देश का पार्लियामेंट या कौन वहाँ का जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके अनुसार ही उनका सैलरी तय हो रहा है, ठीक है। अब आप बात करते हो डेटा कॉन्फिडेंस हो जाता है कि आप कितना भरोसा कर सकते हो इस जानकारी पर। तो जहाँ पे लिखा है हाई तो मतलब आप भरोसा कर लो इन सैलरी पर, इतनी ही मिल रही है इनको, ज़्यादा नहीं दिया जा रहा है, इतना ही मिल रहा होगा। लेकिन जहाँ लिखा है लो, मतलब आप मान सकते हो कि ये गलत जानकारी है, हमें गलत बता रहे हैं। लो मतलब ये है कि ये गलत बताया गया है, कहीं ना कहीं हम इस पर भरोसा ना करें तो सही होगा, ठीक है। तो ऐसा कुछ है। जैसा कि आप देखते हो दोस्तों, india वाली जो सैलरी बताई है ना, india वाली सैलरी में लिखा है मीडियम, आप भरोसा कर सकते हो। india के pm का सैलरी जो बताया गया है यहाँ पे, उस पर आप भरोसा कर सकते हो, ठीक है। मीडियम सही बोल रहे हैं भाई, मीडियम ही रहेगा क्योंकि प्राइम मिनिस्टर india की सैलरी एक लाख बाईस हज़ार नहीं है, बल्कि चार या पाँच लाख प्लस है। और इनके पास ये जो जानकारी है 2022 की जुलाई तक की है, लेकिन हमें अभी तक 2024 में जैसा पता है कि india के प्राइम मिनिस्टर को जो सैलरी मिल रहा है वो पाँच लाख प्लस मिल रहा है, ठीक है, पर मंथ का, ठीक है। तो ये दोनों वेबसाइट से जानकारी मैंने आपको अच्छे से बताई है। दूसरा आप देखते हो अबाउट GDP Per Capita क्या होता है। GDP Per Capita होता है एक इकोनॉमिक मैट्रिक होता है that measure the value of the country's economic output per person, मतलब कि पूरे देश की इकोनॉमी, ठीक है, और वो भी पर पर्सन के हिसाब से कितनी है वो हम निकालते हैं, तो वो GDP Per Capita कहलाता है कहलाता है। आपको करना क्या होता है, अपने देश की GDP को वहाँ की जनसंख्या से डिवाइड करना है, जो नंबर मिलता है, ठीक है, वही आपका GDP Per Capita होता है, ठीक है। हाँ हाँ, अगर आप अपने देश की इकोनॉमी डॉलर में निकालते हो तो आप अपने देश की पॉपुलेशन को डिवाइड कर दो उससे, पूरे देश की इकोनॉमी से, और फिर जो नंबर आएगा वो आपका डॉलर में ही रहेगा आपका, अगर आपका GDP इकोनॉमी आपने डॉलर में निकाला है, समझ रहे हो, वही चीज़ है ये। थोड़ा आगे बढ़ता हूँ, कोई पूछ रहा है कि पांच ऐसे देश बता दो जिनकी GDP सबसे ज़्यादा हाई है, टॉप पर है, तो जापान, china, germany और भारत और यूनाइटेड स्टेट, ये पांच ऐसे देश हैं दुनिया के जिनकी GDP सबसे ज़्यादा हाई है, मतलब सबसे ज़्यादा पैसा इन पांच देशों के पास है। सबसे ज़्यादा अमीर ये पांच देश हैं, ये सबसे ज़्यादा इकोनॉमी इन पांच देशों की है, सबसे ज़्यादा पैसा या money United States, China, Japan, Germany और india के पास है। जैसा आप जानते हो china में बहुत सारी टेक्नोलॉजी है, जापान भी टेक्नोलॉजी में बहुत हाई चलता है, अमेरिका में भी बहुत सारी कंपनियां, टेक कंपनियां वहीं से बहुत सारी चलती हैं, तो इस चक्कर में ये सब तो है ही हाई। और, और india भी बहुत जगह पे सेक-, बहुत सारे सेक्टर में है, तो ये भी हाई पर है। और germany भी बहुत सारी चीज़ों में आगे है। इसी चक्कर में ये चार से पांच ऐसे लोग हैं जिनकी GDP, अ, पूरे देश में सबसे हाई पर चलती है। अभी के समय ये टॉप फाइव GDP होल्डर्स हैं पूरे देश, पूरे दुनिया में GDP होल्डर्स, ठीक है, सबसे ज़्यादा GDP इन्हीं की है। अब बात करते हो इंडी, india की GDP Per Capita अभी दो हज़ार चार सौ डॉलर है, दो हज़ार बाईस के हिसाब से इतनी है। अगर आप मेरे द्वारा ये जो लिस्ट थी ये वाली wikipedia की, अगर आप इसमें india ढूंढते हो तो आपको दिखता होगा साफ-साफ कि जैसे मैं आपको india की दिखाना चाहता हूँ, एक बार थोड़ा सा नीचे चलता हूँ, देखिए इसी लिस्ट में india का भी आपको दिखेगा। देखो जैसे आप यहाँ पे india का देखते हो तो यहाँ पर इन लोगों ने GDP Per Capita नहीं बताया है, लेकिन इस वाले लिस्ट में GDP Per Capita India का बताया हुआ है। मैं आपको दिखा देता हूँ, GDP Per Capita डॉलर में दे रखा है इधर india का, जो कि आठ हज़ार डॉलर दे रखा है। आप सोचिए इस लिस्ट में आठ हज़ार तीन सौ डॉलर GDP Per Capita India का बता रखा है, बल्कि एक्चुअल में GDP Per Capita India का दो हज़ार चार सौ डॉलर ही है, यानी कि गलती है इस लिस्ट के अंदर, है ना। ये चीज़ आप खुद देख सकते हो। दूसरा इस, है ना, बाकी इन लोगों ने ऑलमोस्ट सब कुछ सही बताया है। हम आगे बढ़ते हैं तो आपको बता दूं GDP का मतलब, GDP का मतलब होता है ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, मतलब कि एक मोस्ट कॉमन मेजर करने का तरीका है पूरे देश भर की, दुनिया के हर देश की इकोनॉमी का एक्चुअल नंबर आप पता लगा सकते हो। उस देश के पास एक्चुअल में कितना धन है, कितना मनी है, कितना अमाउंट ऑफ मनी है, आप सीधा-सीधा यहाँ से पता लगा सकते हो। तो यही था इस video के अंदर, और किसी का कोई पॉइंट हो तो बता सकता है। सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है video को, कमेंट में, कमेंट में नए टॉपिक बताने हैं, ठीक है। और कोई जानकारी आपको लगती हो, ऐसा कोई पॉइंट जो आपको बताना हो बताएं, और मिलूंगा जल्द ही। तब तक के लिए सभी व्यक्तियों का, सभी लोगों का धन्यवाद।